नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, पत्रकारिता के पेशे की ये खूबसूरती है कि आपको बहुत अलग अलग तरह के, बहुत अलग अलग फील्ड के लोगों से मिलने का मौका मिलता है। और पिछले दस साल से टेलीफोनिक जो संपर्क था मेरा, वो डॉक्टर कुलदीप सिंह ढींडसा से मेरा बना रहा, लेकिन मिलने का सौभाग्य मुझे आज इनसे मिला है। और ख़ास बात यह है कि डॉक्टर साहब वैज्ञानिक हैं और हरियाणा के उन वैज्ञानिकों में से इनका नाम बहुत प्रमुखता से लिया जाता है जिन्होंने एक छोटे से किसान परिवार से निकल के पूरी देश दुनिया में ये हरियाणा का नाम आगे लेकर गए हैं। डॉक्टर ढींडसा की क्या है कहानी, आज डॉक्टर साहब के मुंह से सुनेंगे। सबसे पहले तो डॉक्टर साहब नमस्कार।
नमस्कार।
और ये जो आपकी फर वाली जो टोपी है, ये बहुत ही कमाल लग रही है आपकी तरह।
हाँ हाँ, बहुत बहुत धन्यवाद आपका इस कॉम्प्लीमेंट के लिए। ये भी आप जैसे मित्रों ने मुझे लखनऊ यूनिवर्सिटी गया था वह तब उन्होंने प्रेजेंट की थी।
अच्छा अच्छा। डॉक्टर साहब, आप देश आज़ाद होने से दो साल पहले पैदा हुए।
हाँ,
हम और तब आप, आपका परिवार, आपका घर, आपका गांव, थोड़ा सा जानकारी दीजिए कि किस तरह का वहाँ पे आपकी परवरिश का समय था।
ओके। अम्बाला ज़िले में लंडा गांव है छोटा सा,
जी।
शाहबाद मारकंडा के साथ।
हम्म।
वहाँ मेरा जन्म हुआ। मेरे पिताजी चौधरी मामराज सिंह एक शिक्षित किसान थे।
अच्छा।
उन्होंने सन छत्तीस में मैट्रिकुलेशन की थी।
जी।
उससे पहले मेरे दादाजी भी पढ़े लिखे थे, यद्यपि वो कभी स्कूल नहीं गए, पर उन्होंने, उनकी इच्छा थी पढ़ने की। एक साल एक ब्राह्मण को बुला के अपनी बैठक में रखा कि ते, तेरे परिवार के रहने पीने का सब राशन पानी पहुंचता रहेगा, पढ़ा मुझे तो हिंदी पढ़ा, उनसे हिंदी पढ़ी।
जी। पढ़ा।
इसी तरह एक साल उन्होंने एक मौलवी को बुलाया, उससे उर्दू पढ़ी। फिर एक ज्ञानी को बुलाया, उससे उन्होंने पंजाबी पढ़ी।
जी।
और बल्कि एक और भाषा होती थी, अगर आप जानते हो, लंडे कहते थे उसको, लंडे, ये जिसमें ये बनिए लोग अपनी भाषा थी वही में लिखते थे,
लंडे। अच्छा। बणिए, बणियों की जो भाषा थी। हम्म हम्म हम्म। सबसे जरूरी भाषा तो वही थी जो जो बणिए तो सिखाते ही उतनी थी।
वही थे उतर गया तो उनसे, तो इसलिए वहाँ से हमारे परिवार में शिक्षा के प्रति लगन परिलक्षित होती है।
जी।
मेरे बाबूजी को उन्होंने मैट्रिक तक पढ़ाया और उसके बाद मुझे मेरे बाबूजी ने मेरे गांव में स्कूल भी नहीं था, प्राइमरी स्कूल भी नहीं था, तो साथ के गांव में जाना पड़ता था। मेरे दादाजी मुझे घोड़ी पे छोड़ के आते थे, घोड़ी पे लेके आते थे।
अच्छा।
जब तीसरी में हुआ तब गांव में स्कूल खुल गया, वहाँ पढ़ते रहे। और मैं बड़ी बड़े आदर के साथ अपने उस अध्यापक का नाम लेना चाहता हूँ, पंडित नंद किशोर नंद आ गया।
पंडित नंद किशोर जी याद है आपको आज भी हैं?
तो उन्होंने बड़ी लगन से हमें पढ़ाया।
हम्म।
साथ के साथ मुझे घर पे मेरे बाबूजी अंग्रेजी पढ़ाया करते थे, क्योंकि आपने देखा होगा कि देहात के बच्चों की अक्सर अंग्रेजी कमज़ोर होती है, यही हाल।
अच्छा। वो आज भी यही हाल है जी। हम्म।
और मैं समझता हूँ कि अंग्रेजी भाषा मेरा सबसे मजबूत हथियार है और इसने मुझे विज्ञान में आगे बढ़ने में बहुत सहायता की है।
अच्छा।
तो वो अंग्रेजी भाषा मुझे घर पे मेरे बाबूजी ने सिखाई। और जब मैं तीसरी जमात में था तब मैं अंग्रेजी में पत्र लिख सकता था और पत्र पढ़ सकता,
अच्छा।
तो उससे मेरी बड़ी सहायता हुई कैरियर में आगे बढ़ने में।
जी।
उसके बाद गवर्नमेंट हाई स्कूल केसरी से मैट्रिक की मैंने फर्स्ट डिवीज़न में। फिर G M N college Ambala cantt में प्रवेश मिल गया, वहाँ से प्री इंजीनियरिंग की। और मेरा ये सौभाग्य ही था कि मुझे पंजाब यूनिवर्सिटी चंडीगढ़ में एक ऐसे कोर्स में दाखिल दाखिला मिल गया जहाँ प्लस टू के बाद सीधे एम एस सी के लिए एडमिट करते थे,
अच्छा, प्लस टू के बाद सीधे एम एस सी।
सीधे एम एस सी।
हम्म।
तो वो पाँच साल का कोर्स होता था, तो उसमें मैंने प्रवेश ले लिया और वहाँ से एम एस सी मैंने ऑनर्स के साथ प्रथम डिवीज़न में पास की।
अच्छा जी।
और ये भी सौभाग्य था कि मेरा रिज़ल्ट आने से पहले मुझे पी एच डी करने के लिए scholarship मिल गया, या scholarship या फेलोशिप जो भी आप कहें।
एनरोल हो गए। अच्छा।
हालांकि वो scholarship अमेरिका की एक अमेरिका के एक प्रोजेक्ट का था, National Bureau of Standards Washington का,
जी।
वहाँ भी जाना था, पर उसमें मेरी दादी अड़ गई कि बिना ये अमेरिका चला गया तो मेम लेके आएगा, तब ये वहम था लोगों में, ब्याह करा के आएगा, मेम से करा के आएगा, तो इसलिए इसको वहाँ नहीं जाना, इसे जाना पहले यहाँ शादी करा और फिर जाए।
ब्याह कराएगा है? जी। हम्म।
अल्टीमेटली फैसला हुआ कि मैं यहीं पी एच डी करूँगा। शुरू कर दी, बड़ा अच्छा काम किया और मैं फ़ख्र के साथ कहता हूँ कि मैं अठारह घंटे रोज़ अपनी प्रयोगशाला में काम किया करता, रात को भी दिन में भी।
काम करते थे।
एज ए रिजल्ट मैं बहुत अच्छा काम कर पाया और पीएचडी पूरी होने से पहले मुझे हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय में असिस्टेंट प्रोफेसर की जॉब मिल गई।
हाँ हाँ, AL Fletcher जी के पास चले गए आप?
ये हाँ, एक शाम मैं आ, गया हुआ था, मेरी ससुराल हिसार में ही थी, तब मेरी शादी हो ली थी।
अच्छा, हाँ
मेरे ससुर वहाँ डिप्टी कमिश्नर थे चौधरी हरफूल सिंह।
जी।
तो मैं एक शाम को सैर करता करता यूनिवर्सिटी में निकल गया।
अच्छा, आप चौधरी हरफुल जी के दामाद हैं?
दामाद,
वो बहुत बड़े प्रशासनिक अधिकारी रहे हैं वो।
वो डिप्टी कमिश्नर भी रहे साढ़े आठ साल और फिर पाँच साल चेयरमैन पब्लिक सर्विस कमीशन रहे।
हम्म, रहे जी, बहुत बड़े आदमी थे वो
और एक उनके बारे में आपने बात शुरू कर दी तो उनके बारे में बड़ी पते की बात बताता हूँ कि जो इंसान इतने साल डीसी रहा, फिर चेयरमैन एस पी एस सी रहा, उनके पास जब वो रिटायर हुए किसी शहर में कोई मकान या कोई प्लॉट नहीं था।
जी। नहीं था।
वो रिटायर होके बाप दादे की हवेली की मरम्मत करा कर, पाई गांव है, हाँ, कैथल के पास, बहुत बड़ा गांव है हरियाणा का, बहुत बड़ा।
कौन से गांव के रहने वाले थे वो? पाई गांव। उनका परिवार तो चौधरी छोटूराम के साथ अटैच था, है ना?
उनसे बिल्कुल हाँ, चौधरी छोटू राम ने उनको पहली नौकरी उन्होंने ही दी थी, नायब तहसीलदार लगाया था।
हम्म, नायब तहसीलदार लगे
क्योंकि चौधरी छोटू राम ढूंढते थे किसानों के बच्चे कहीं भी जो पढ़ा लिखा है उसको पकड़ के लाओ और नौकरी दूंगा। तो उन्होंने बड़ा नाम कमाया और ये इतनी बड़ी गर्व की बात है कि एक आदमी इतने साल डीसी और चेयरमैन रहा हो और उसके पास किसी शहर में कोई मकान हो।
और उसके पास मकान
ईमानदारी की अपने आप में एक मिसाल थे वो।
जी।
वरना आज के दिन तो कोई एस पी एस सी का मेंबर भी रह जाए एक साल, ताजमहल खरीदने की सोचता है,
हाँ, कोई एक पाँच साल विधायक रह जाए वो तो पता नहीं क्या क्या खरीद लेता है।
क्या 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 कर लेगा। सही, ये पूछना पड़ेगा आपको इन पॉलिटिशियन से कि भाई कौन सी मशीन मिल जाती है ना जिसमें नोट ही नोट छपते, नोट ही नोट छपते। जितनी सैलरी मिलती है एक मंत्री को या एक विधायक को, उतने ही ज़्यादा की तो उनकी चाय लग जाती है जो लोग आते जाते हैं उनके पास।
हाँ हाँ हाँ,
तो फिर वो करोड़ करोड़ों रुपए कहाँ से आ रहे हैं? ये भारत की आर्थिक व्यवस्था है।
इस पे तो research करने का विषय है ये तो।
research करने का विषय, बिल्कुल विषय।
अच्छा, तो आप जैसे जिक्र चल ही रहा है, मैं रोक नहीं पा रहा हूँ खुद को, AL Fletcher जी के बारे में, उनके बारे में कुछ बताइए।
हाँ, वहाँ बात चल रही थी। A L Fletcher the I C S officer थे। आई सी एस वो होते हैं, अब तो आई ए एस होते हैं, हाँ, पर आई सी एस को इंग्लैंड में परीक्षा होती थी उनकी।
हाँ, पहले आई सी एस थे। अच्छा।
तो बहुत काबिल थे, क्रिश्चियन थे, केरल के रहने वाले।
तो उन्होंने हरियाणा एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटी बनाई। उनका एक छोटा किस्सा बता दूं अगर मैं आपको।
जी जरूर।
वो रिटायर हो के फाइनेंशियल कमिश्नर से शाहबाद के पास ही एक गाँव है खरींडवा, वहाँ उन्होंने दस एकड़ ज़मीन खरीदी, दस या बारह, और फार्म बनाया, छोटा फार्म हाउस बनाया। जब चौधरी बंसीलाल ने फैसला किया कि अपनी अपनी यूनिवर्सिटी बनाएंगे हरियाणा में, जब हरियाणा पंजाब अलग हो गए थे, एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी, तो उनके दिमाग में एक ही नाम आया कि फ्लेचर को बुलाया जाए। उन्होंने डी सी करनाल को फ़ोन किया कि फ्लेचर साहब को मेरा संदेश दो कि किस टाइम आके मिले। डिप्टी कमिश्नर करनाल गया, उनके फार्म पे पहुंच गया और जाके नीचे उतर के उन्होंने अपने गार्ड को कहा कि पता करो फ्लेचर साहब हैं या नहीं हैं, और उन्हें कहो कि डी साहब मिलने आए। इन इंसिडेंटली फ्लेचर साहब उस टाइम छत पे टहल रहे थे। उन्होंने देख लिया, फ्लैग भी देख लिया, तो अपने चौकीदार को आवाज़ लगाई कि पता करो ये कौन बेवकूफ़ आदमी है जो मेरे प्राइवेट प्रेमिसेस में फ्लैग लगाए आ रहा है। मेरे प्राइवेट प्रेमिसेस में कोई फ्लैग एंटर नहीं कर सकता, इसके अंदर है तो मेरा ही फ्लैग है।
हम्म।
डी सी ने बात सुन ली, चुपचाप लौट गया। गया दो ही किलोमीटर आगे, फ्लैग उतारा, फिर आया वापस, फिर उनकी मुलाकात हुई। उन्होंने फ्लेचर साहब को संदेश दिया, उन्होंने कहा ठीक है, मैं कल ही कल ही मिल के मिलने आ जाऊंगा।
मिठाइए।
मिला, चौधरी बंसीलाल ने अपना सपना सुनाया और कहा कि आपको खुली छूट है, जैसे मर्जी पड़े, जितना पैसा चाहिए, आप में मेरा विश्वास है, आपकी ईमानदारी बेहद प्रशंसनीय है, तो वहाँ ज्वाइन कीजिए। उन्होंने वहाँ कार्यभार संभाला और साढ़े तीन साल में वो यूनिवर्सिटी खड़ी करके दी जिसका पूरे एशिया में उसको सबसे बेहतर कैंपस माना गया था उस टाइम। तो खैर, मैं वहाँ सैर करने निकल गया। मैंने देखा सामने एक बुजुर्ग हो या पर बड़ा एक्टिव, कुत्ते की जंजीर उसके हाथ में है, निक्कर पहनी हुई है, टी शर्ट, शाम के टाइम बड़ी शान से डंडा हाथ में है, सैर कर रहा है। यानी एकदम लगता था भी कोई जो है बहुत डोमिनेटिंग पर्सनैलिटी है।
हम्म।
तो मैंने जाते जाते उनकी बगल से गुजरा तो मैंने कहा कि good evening sir. Good evening. थोड़ा आगे बढ़ के रुके, इंग्लिश में बोलते थे। मैं वो बात हिंदी बताऊंगा अपने दर्शकों के लिए, आपके दर्शकों के लिए, कि उन्होंने कहा कि young man who are you, नौजवान आप कौन हो, मैंने आपको इस कैंपस पे कभी नहीं देखा।
जी। अच्छा।
मैंने कहा सर मैं बिल्कुल नया हूँ, आपके कैंपस की बड़ी प्रशंसा सुनी थी, इसलिए मैं सैर के बहाने इधर निकल आया।
जी।
और वो कहने लगे पर आपने मुझे विश क्यों किया, आप तो मुझे जानते नहीं थे। मैंने कहा सर एक बड़ा आदमी अपने से बड़ा कहीं भी मिले, हरियाणा की सभ्यता है कि उसको राम राम या जैसे ग्रीट करना। मैंने English, good, I like it, मुझे बहुत अच्छा लगा, I like your manners, tell me gentleman something about you.
hmm.
नवयुवक नौजवान मुझे अपने बारे में कुछ बताइए, क्या करते हैं आप?
जी।
मैंने कहा जी मैं पंजाब यूनिवर्सिटी चंडीगढ़ में पी एच डी कर रहा हूँ।
हम्म।
कौन से सब्जेक्ट में? मैंने केमिस्ट्री में। वेरी गुड, कब तक पूरी कर लोगे? मैंने कहा जी अभी तो मैं थीसिस लिखना शुरू की है, एक साल और लग जाएगा, research पूरी कर चुका हूँ। मैं आपसे केमिस्ट्री के बारे में कुछ पूछूं?
अच्छा, इंटरव्यू हो गया रोड पे ही,
मैंने कहा सर हाँ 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 सर मैं जितना कुछ अल्प ज्ञान मुझे है मैं ज़रूर उत्तर देने की कोशिश करूँगा। तो उन्होंने दो चार सवाल मेरे पूछे, बता दिए।
आपने बता दिए सारे। हम्म।
तो मुझे कहने लगे कि आप हमारे यहाँ जॉब करना चाहोगे?
अच्छा, ऐसे ऐसे सिलेक्ट करते थे वो।
ऐसे हाँ हाँ।
हम्म।
तो मैंने कहा सर ये तो सोचने का विषय है, मैं इसके लिए तो तैयार होकर नहीं मैं सैर कर रहा हूँ।
हाँ,
Come on, see me tomorrow in my office at ten. कल आप मुझे मेरे कार्यालय में दस बजे मिले।
मिलो।
मैं गया मिलने, तो उन्होंने तभी रजिस्ट्रार को बुलवाया कि यहाँ एक is a young man, वो यही कहता बार बार, यहाँ एक नौजवान लड़का है और मुझे इसकी नॉलेज बड़ी पसंद आई, इनको असिस्टेंट प्रोफेसर के एड हॉक पे इनके ऑर्डर कर दिए जाए।
अच्छा जी,
रजिस्ट्रार मुझे साथ ले गया, आधे घंटे मुझे अपॉइंटमेंट लेटर मिल गया।
क्या बात है,
रजिस्ट्रार कहने लगा ज्वाइन रोड में साथ।
रोड पे ही इंटरव्यू हो गया आपका तो। <laughs>
तो वो उसने रजिस्ट्रार कहने लगा ज्वाइन करो। मैंने कहा जी मैं पहले चंडीगढ़ जाऊंगा, अपने गाइड से इजाज़त लूँगा, अभी तो पी एच डी पूरी नहीं है, क्या पता वो क्या कहें। कह अच्छा। मैं वापस चंडीगढ़ आया, मैंने अपने टीचर को आके बात बताई। मैंने सर ऐसे ऐसे ऑफर मिली है, क्या करूं? तो वो पंजाबी में बोलते थे, ओ पुत्र पादा ना पूछ, यानी अब ब्राह्मण को जाके ज्वाइन कर।
हम्म। अच्छा।
मैंने सर मेरी पीएचडी पीएचडी तेरी हो चुकी है, लिखना रह रहा है, सैटरडे संडे आ जाया करना, मैं करेक्ट करता रहूँगा। फिर अगले आ गया, अपना अगला चैप्टर दे दिया, वो, वो तो पूरी हो चुकी है। मैंने सर मेरी बहुत बड़ी इच्छा है कि मैं यहीं पंजाब यूनिवर्सिटी में जॉब करूँ। कहता पुत्र गल सुन, किसी बोर्ड के हेठा ना दूजे दरख्त उग नहीं सकते, उच्चे नहीं उग सकते।
अच्छा।
अब वट वृक्ष के नीचे कोई बहुत बड़े पेड़ नहीं उग सकते।
नहीं उगते, कहते हैं बड़ के नीचे बड़े पेड़ नहीं उगते।
हाँ, कहने लगा यहाँ तो मेरे साये में दबा रहेगा, उभर नहीं पाएगा, नहीं वहाँ जा, वहाँ ज्वाइन कर।
हम्म।
तो इस तरह मैंने आके वहाँ ज्वाइन किया। ज्वाइन करने के बाद इकहत्तर में ज्वाइन किया। भगवान ने मेरे से इतना अच्छा काम कराया कि सन छिहत्तर में मुझे प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने Indian National Science Academy award से सम्मानित किया।
अच्छा जी।
और वो पहला अवार्ड था हरियाणा किसी
हरियाणा के किसी साइंटिस्ट को मिला।
साइंटिस्ट को जो मिला। मेरे वो शब्द याद है जब इंदिरा जी ने मुझे अवार्ड देते हुए कहा था, इंग्लिश में बोलती थी, I knew Haryana for its hard working farmers, I knew Haryana for its brave jawans, but today I know Haryana for its science also and scientist also.
अच्छा जी। ji. science
और वो शब्द मैंने उनका ऑरा देखा है धर्मेंद्र जी, ऑरा क्या कहते हैं उसको, चारों तरफ जो आभा मंडल, आभा आभा मंडल देख, सचमुच जैसे वो देवताओं के चारों तरफ होता है।
आवरण, आभा मंडल। है सत्य
और वो मैंने महसूस किया इंदिरा गांधी के।
इंदिरा गांधी के चलो।
और पता नहीं कहाँ से ऊर्जा आई कि उसके बाद तो मैं विज्ञान में छलांगे लगाता ही चला गया। कुछ दिनों बाद मुझे जर्मनी से छात्रवृत्ति मिल गई।
अच्छा जी, अब जर्मनी पहुंच गए।
हाँ, तीन साल वहाँ research की, खूब बढ़िया। इतनी इतने खुश हुए कि उन्होंने मुझे वहाँ जॉब की ऑफर दे दी जर्मनी वाला इंस्टीट्यूट फॉर बायोफिजिक्स, उसमें जर्मन भी कहते थे, हैनोवर यूनिवर्सिटी थी वो।
जर्मनी वालों ने। हाँ जी, हाँ जी। हम्म।
पर मैंने उन्हें कहा कि मैं देश की सेवा करना चाहता हूँ, देश ने मुझे सब कुछ दिया है ना।
नहीं रहे आप वहाँ।
फिर भी उन्होंने मेरे वायदा ले लिया कि जब हम बुलाएंगे तब तब आओगे। मैंने कहा ज़रूर आऊँगा, मेरी आपसे वायदा है।
जी।
वहाँ से वापस लौट आया, प्रमोशन हो गई और मैं बहुत छोटी उम्र में ही फुल प्रोफेसर बन गया।
अच्छा जी,
जो जॉब लोगों को पचास के आसपास जाके मिलती है, वो तीस के आसपास मिल गई।
हासिल कर लिया आपने।
आजकल
जवानी में तो आप पूरे जोश में रहते हो क्या? अब भी आप में जोश है।
हाँ, तब ऊर्जा भी थी, स्वास्थ्य भी था, सब चीज़ें थी, सुंदर भी था, ये बता दूँ।
जी जी, देवानंद हैं। <laughs>
<laughs> तो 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 वहाँ फिर तो कदम बढ़ते ही गए, बढ़ते ही गए।
फिर और किसी देश में भी जाने का मौका मिला?
हाँ हाँ, जर्मनी से लौट के आया, कुछ समय काम किया हिसार, अमेरिका से scholarship मिल गया, वहाँ काम करने चला गया।
अच्छा
फिर तो बार बार उसके बाद तो छः महीने इंडिया में, तीन महीने विदेश, साल भारत में, दो महीने विदेश, इस तरह मेरा।
अच्छा, क्या आपने क्या research क्या किया?
आहा, ये खैर मैं वो भारी भरकम शब्द शब्दों का प्रयोग करके तो नहीं बताऊंगा, आसान भाषा।
आ, आसान भाषा में जो समझ में आ जाए सबको।
हाँ हाँ हाँ, मेरे दो फील्ड थे। एक था, हमने नॉन एक्वा सॉल्वेंट्स पे काम किया, जो थोड़ा मुश्किल है, पानी से अलग जो सॉल्वेंट है, पानी तो एक सॉल्वेंट है ही है, पानी से अलग जो सॉल्वेंट्स हैं उनको मैंने एक्सप्लोर किया, जिनके बारे में लोग सोचते नहीं थे, और वो काम हमारा रिकॉग्नाइज भी हुआ।
अच्छा जी। हम्म।
दूसरा जो लोगों को समझाने वाला काम है, वो मैंने शुरू किया प्रोटीन क्वालिटी पे।
प्रोटीन की क्वालिटी।
हाँ, कि फसलों में प्रोटीन की गुणवत्ता कैसे बढ़ाई जाए।
हम्म। अच्छा।
गेहूं पे मैंने काम किया। अच्छी गेहूं में लाइसिन कम होती है, जिस कारण वो उतनी शक्तिशाली नहीं होती।
अच्छा जी।
आपने तो गांव में बेरट की रोटी, बेरट समझते हैं आप ना?
जो हाँ,
ना, अब तो मिस्सी रोटी कहते हैं उसको, गेहूं और चना मिलके
ज्वार, वो तो मैं आज भी खाता हूँ, मेरी माँ वही बना के देती।
आज वही बनाते हैं। तो पहले
मेरी माँ बिना चने डाली रोटी नहीं बनाती।
बस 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 उसकी एक वजह है, उन्हें साइंस तो नहीं पता थी उस बारे में।
जी
रुक जाए आधा मिनट, ले आओ भाई, नहीं तैयारी नहीं, मैं कह रहा हूँ और शक्कर दे दे मुझे।
हाँ, कोई दिक्कत नहीं, आप करी करी।
तू भी भाई, क्या राकेश है तेरा नाम?
नीरज है जी।
नीरज, चाय ले ले, बैठ के पी ले।
नीरज ये चाय ले ले तुम उधर आराम से बैठ के पी। ये सोफा खींच ले पीछे।
आ नहीं फिर शुरू कर लेगा।
वो नीरज, नीरज नाम का एक कवि भी हुआ है, पता है ना?
हाँ जी, वो तो बहुत पता है जी इसको।
इससे पूछते हैं, हैं हैं कवि नी,
कवि नहीं, कवि का
नीरज जी के गीत नहीं सुने तुमने?
मेरे को एक वो तो पता है, <clears throat> Neeraj Kumar के नाम से वो थे जो आपकी अदालत का शो करते हैं।
कोई नहीं, कोई नहीं, वो रजत शर्मा जी हैं,
हम्म, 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 हाँ, ये नीरज जो है इसका पूरा नाम था, वो ये भी नहीं बता पाएंगे, गोपाल दास नीरज।
गोपाल दास नीरज। वो आए थे जी अपने यहाँ पे ना, मैं मिला था उनसे एक बार कवि सम्मेलन में एक।
नीरज, अच्छा अच्छा, नीरज, हाँ उपनाम था उनका। और
बहुत ही उम्दा देश के गीतकारों में से एक थे।
यानी वो हिंदी में उन्होंने कभी भी उर्दू के शब्दों, पहले तो उर्दू बहुत होता है फिल्मी गीतों में और शेर व शायरी सारी उर्दू में थी, उन्होंने हिंदी को आगे बढ़ाया।
जी जी जी। हम्म।
तो तो भाई तेरा नाम महान है, तो आम व्यक्ति नहीं है।
हम कहाँ थे, कहाँ थे बातचीत में?
मैं भूल गया सर। <laughs> क्या है?
मैं मैं बता देता हूँ।
हाँ, वो अ, अपने फील्ड्स के बारे में बता रहे थे।
हाँ,
एक तो सॉल्वेंट था, उसका बता रहे थे।
हाँ, सॉल्वेंट्स था और एक आटे पे बात चल रही थी,
हाँ।
उसमें मिसी रोटी, गेहूं और चना मिला के।
मिस्सी रोटी
आ, मेरे बचपन में तो भी, हाँ मैं अभी बताऊंगा जवाब।
ठीक रहती है क्या डॉक्टर साहब, वो खानी चाहिए क्या? अच्छा
मेरे बचपन में तो खेत में बीजते ही इकट्ठे थे गेहूं और चना, हाँ, ताकि वो इकट्ठे पैदा हों, इकट्ठे पके और फिर उसको पीस के आटा।
अच्छा,
अब तो लोग अलग चने लेते, अलग गेहूं लेते। उसका एक लॉजिक था। आपकी माता जो आपको हमेशा और अब तक भी वही रोटी दे रहे हैं, गेहूं में लाइसिन कम होती है और चने में लाइसिन ज़्यादा होती है।
दे रही हैं जी, वही आता है। हम्म। अच्छा, ज़्यादा होती है तो बैलेंस बन जाता है उसका।
बैलेंस। ये अमीनो एसिड, इनको अमीनो एसिड कहते हैं। ये अमीनो एसिड मान लिया गेहूं में बाकी सब जो है, मैं एग्जांपल दे रहा हूँ, मेरे एग्जैक्ट फिगर नहीं है ये, अगर बाकी सारे अमीनो एसिड एक एक मिलीग्राम है और लाइसिन जो है वो ज़ीरो पॉइंट पाँच मिलीग्राम है, तो बाकी सारे भी पाँच मिलीग्राम ही यूज़ होंगे, बाकी बेकार जाएंगे।
जी जी जी, बेकार जाएंगे।
चना लाइसिन रिच है, वो चना उसको दे देता था, उसकी लाइसिन को एक पे ले आता था।
अच्छा,
एज ए रिजल्ट सारे के सारे अमीनो एसिड एक मिलीग्राम पूरे यूटिलाइज।
तो इसका मतलब ये हुआ डॉक्टर साहब कि हमारे जो बुजुर्ग थे वो भी साइंटिस्ट ही थे।
हम्म वो तो बहुत बड़े साइंटिस्ट थे, उन्हें साइंस गहराई में नहीं पता, प्रैक्टिकल साइंस वो जानते थे।
अब उनको किसी ने तो कैसे तो सूझा होगा, उन्होंने चना और गेहूं को मिक्स करो,
मिक्स करने किसी न किसी सूझा था, हाँ, पर उनको इसकी वजह नहीं पता थी।
वो भी साइंटिस्ट ही था। हम्म, वजह नहीं पता थी, बस खा रहे हैं।
उन्हें खा रहे और प्रैक्टिकल उससे सीखा कि भाई ये खाने से आदमी हृष्ट पुष्ट होता है जब दोनों को मिला खाते हैं।
हम्म हम्म। तो ये आपकी फील्ड रही।
ये मेरा फील्ड रहा, इसमें भी हमें अच्छी जो है वो मिली।
उसके बाद मैं जब जर्मनी में था, वहाँ मैंने न्यूक्लियर केमिस्ट्री पे काम किया।
न्यूक्लियर केमिस्ट्री जर्मनी में,
हाँ, जर्मनी में। और <laughs> वहाँ एक बार क्या हुआ कि मैं और एक अफ्रीकन, दो एक लेबॉर्ट्री में हम दो स्टूडेंट्स थे, इकट्ठे काम करते थे। एक दिन हम उसका चैम्बर का यूवी स्विच ऑफ करना भूल गए, एक्सपेरिमेंट करते रहे।
अच्छा।
एज ए रिज़ल्ट तब तो हमें पता नहीं लगा। जब मैं अपने कमरे में पहुंचा तो आंखों से पानी बहने लगा और मुझे धोई सब कुछ किया, नहीं फर्क।
हम्म।
और आहिस्ता आहिस्ता मैं अंधेपन की ओर बढ़ता गया। आध घंटे के अंदर अंदर मैं बहुत घबराया। मेरा कमरा इंस्टीट्यूट में ही था और मैं अकेला था उस सारे कैंपस पे।
जी।
शाम को सारे चले जाते थे, रात को तो मैं अकेला।
अच्छा जी।
मैंने भी क्या, मेरे याद आ गया मेरा एक दोस्त पाकिस्तान का इम्तियाज़, वो भी वहाँ पढ़ता था।
हम्म।
उसके हॉस्टल में फ़ोन था, तब मोबाइल का तो मतलब नहीं था। हॉस्टल में एक फ़ोन रखा था एक जगह। मैंने वहाँ, तब मुझे दिखना बंद हो चुका था, गिन गिन के उंगलियों से हाँ उसको नंबर मिलाया और मेरी खुश किस्मती के वो हम मिल गया, वरना बच्चे शाम को निकल जाते।
अंदाजे से करा आपने वो। इम्तियाज पाकिस्तान वाला।
इम्तियाज़ पाकिस्तान का
अच्छा।
वो तभी उसके पास गाड़ी भी थी, वो गाड़ी लेके आ गया, मुझे सीधा डॉक्टर के ले गया, आई स्पेशलिस्ट के। रात का टाइम था। उसने देखा, समझा, वो कहने लगा कि उससे मैं तो कांप रहा था, मेरे से बोला नहीं जा रहा था, इतना डर गया था, अंधा हो गया।
हम्म। हाँ भाई अंधे हो गए।
कोट, ओवर कोट, ऊपर जो है और जो है कपड़ा, पर कम कभी ना रुके।
हम्म।
तो उसने, डॉक्टर ने कहा कि कहीं न्यूक्लियर रेज के साथ तो काम नहीं करते।
अच्छा।
मैंने समझा भी ये बीमारी पकड़ चुका है मेरी।
जी जी।
मैंने कहा जी हाँ। क्या मैंने कहा सर मुझे यूँ बताओ, हाँ कि मैं ना ना बचा लो नहीं, मैंने कहा मैंने कहा मुझे यूँ बता दो, मैं एक देखो एडल्ट हूँ, पढ़ा लिखा हूँ, सब कुछ समझता हूँ, अगर मैं अंधा हो चुका हूँ तो मैं बात सहने को तैयार हूँ, मुझे अंधेरे में ना रखना।
वो चालू। जी।
वो कहता नहीं, मैं आपकी आंखों को बचाऊंगा, हाँ, आप निश्चिंत हो जाए।
अच्छा।
उसने अपना जो करना था किया, करके मेरे पट्टी बांध दी। मैं फिर उसी क्वेश्चन पे, मैंने सर बिल्कुल
जी
बिल्कुल जो है ना, आप मुझे आप निश्चिंत होकर बता दें, मैं सदमा सहने के लिए तैयार हूँ, मुझे कल भी सहना पड़ेगा, परसों भी सहना पड़ेगा, अगर अंधा हो चुका हूँ तो I will prepare myself for that, भगवान की इच्छा जो है।
जी जी।
तो कहने लगा नहीं, आपकी आंखें ठीक हो जाएंगी।
अच्छा,
मैंने सर आप मुझे मिसगाइड कर रहे हैं। उसके गुस्सा आ गया, कहते don't believe me. मैं सर not. उन्होंने तभी मेरी पट्टी खोली। मैंने कहा कहीं नाराज तो नहीं हुए सर, अभी तो उतार अपना धंधा। खोल के उसने दोबारा मेरी आंखों में दवा डाली, कहता आंखें खोलो। मैंने कहा जी नहीं खोल सकता, खुलती नहीं। फिर कहा आंखें खोलो। मैंने कहा नहीं खोल सकता। तीसरी बार आंखें खोलो, टक से खोल गई। तो मैं तुम्हें दिखाई देता हूँ, मैंने देख देते हो सामने खड़े हुए।
दिख गया आपको।
कहता बस आपकी आंखें सुरक्षित हैं, अब मैं सात दिन आपको पट्टियों में रखूँगा, आप कुछ नहीं देख पाओगे, पर आठवें दिन पट्टी खोलूँगा, आप सौ फीसद नहीं अस्सी फीसदी देख पाओगे, और महीने के अंदर आप सौ फीसदी देखने लगो।
अच्छा, बच गई आपकी आंखें।
इस तरह जो है ना प्रभु ने मेरी आंखें बचा ली। और फिर मैं अपने कार्य में उसी जोशो खरोश से लग गया, बल्कि और ज़्यादा से ये सोच के कि देखो भगवान ने तुझे दोबारा आंखें दी है, शायद यही काम करने के लिए दी है।
फिर उसके आगे की जर्नी?
फिर एच यू हिसार में आ गया, नौकरी तो चली रही थी।
अच्छा,
उसके बाद जैसा मैं कह रहा था कि मुझे अमेरिका में scholarship मिल गया, अमेरिका चले गए, वहाँ काम किया साल भर, वापस आ गया हिसार।
फिर अमेरिका चले गए।
तो मेरा ज्ञान बढ़ता गया, क्षेत्रों में खोज करता चला गया और वो पब्लिश होती रही, छपती।
अच्छा, मैं देख रहा था आपका तो दुनिया का ऐसा कोई जर्नल ही नहीं है जिसमें आपका पेपर ना छपा हो।
हाँ हाँ, और मुझे
वो तो शाम हो जाएगी नाम लेने लग जाऊं तो।
हाँ, तो प्रमोशन भी मिली। पंजाबी में कहते नाले पुन ते नाले फलियाँ।
अच्छा,
हाँ, प्रमोशन भी मिली और साथ के साथ मुझे मेरा रुतबा भी बढ़ता रहा, ज्ञान भी बढ़ता रहा, जिससे मैं और प्रोत्साहित होता चला गया।
ज्ञान भी बढ़ता गया।
बाद में तो यह हाल था कि लोग हंसते थे, भाई ये यहाँ हिसार में तो कपड़े धुलवाने आता है, अमेरिका से लौटा, महीने में साफ सूफ कराए, फिर अटैची उठाई, फिर जो है जर्मनी चला गया, फिर वहाँ स्पेन चला गया।
हम्म।
तो बड़ी माँ बहुत मौके दी, बहुत मौके
विज्ञान ने आपको बहुत मौके दिए, मतलब कभी सोचा भी नहीं जा सकता कि इतने मौके मिलते हैं।
किसी को नहीं मिलते ज़िंदगी में इतने प्रभु।
हम्म। अच्छा, सुना है आपने बिल क्लिंटन के साथ भी खाना खाया था, कहाँ मिल गया आपको बिल क्लिंटन?
हाँ हाँ, नहीं, बिल क्लिंटन जी इंडिया आए थे, तब मैं इंडिया आया हुआ था।
अच्छा। हम्म।
तो हरियाणा से हम तीन लोग थे जिनको उन्होंने निमंत्रित किया था।
अच्छा।
मैं था और एक वो आ, ये हमारा कौन सा परिवार है, एक तो जिंदल परिवार है और एक और परिवार है साथ, गोयनका, सुभाष गोयनका,
गोयनका पर। हम्म। हाँ हाँ।
सुभाष गोयनका को और एक सुरेंद्र सिंह चौधरी बंसीलाल के बेटे को, तीन लोगों को उसने निमंत्रित किया।
अच्छा, तीन लोगों ने आप
बाकी सभी राज्यों से थे, तो इस किससे किसे खाना वहाँ मुझे तब यह सौभाग्य प्राप्त हुआ।
आप क्लिंटन के साथ खाना खाया है।
वो भी अपने आप में एक क्रिस्मेटिक दिन था।
डॉक्टर साहब, थोड़ा सा एक आपका दिमाग को थोड़ा सा एक्सरसाइज कराऊं एक।
हम्म हम्म हम्म
हरियाणा के, हरियाणा को कहते हैं दूध दही का खाना, भाई यहाँ के लोग विज्ञान में नहीं जाते, लेकिन मैंने पढ़ा डॉक्टर रामधन।
हाँ, नो नो, वो भी उनकी जो विज्ञान थी ना, वो ज़मीन से जुड़ी हुई थी।
हाँ हाँ।
डॉक्टर रामधन सिंह जब पाकिस्तान के साथ हम इकट्ठे थे, लायलपुर में प्रिंसिपल थे एग्रीकल्चर कॉलेज के।
अच्छा।
तो एग्रीकल्चर तो हमारे में जन्मजात है, और आम आदमी एग्रीकल्चर बहुत काम है, बहुत गेहूं की वैरायटीज़ दी उन्होंने, बहुत वैरायटीज़ दी।
जन्म जाता गेहूं के फील्ड में बहुत काम किया उन्होंने। अच्छा, अगर ऐसे ऐसे कुछ लोगों के नाम बता सकते हैं जो जिनको आप समझते हैं जो हरियाणा में जन्मे और बहुत बड़े वैज्ञानिक आपकी नज़र में हो, कुछ नाम?
ये थोड़ा मुश्किल प्रश्न है, मुझे दो तीन मिनट सोच सकता हूँ मैं।
हाँ, सोचिए आप आराम से चाय पीते हुए।
उस टाइम हरियाणा पंजाब इकट्ठा था एक तो हमारे तालीम कम थी, पंजाब में बहुत ज़्यादा थी।
जी।
पंजाब ने ज़्यादा साइंसदान दिए इसी करके।
हम्म।
डॉक्टर गिल हुए बाद में वाइस चांसलर बने लुधियाना यूनिवर्सिटी के एग्रीकल्चर के, और डॉक्टर
डॉक्टर गिल, पूरा नाम क्या था उनका?
गिल अभी याद कर लूँगा।
हम्म।
उसके साथ एक थे हमारे, वो फिलीपींस चले गए थे, राइस पे उनका इंटरनेशनल लेवल का काम है, उनका नाम भी याद करना पड़ेगा एक सेकंड में। डॉक्टर बल नहीं,
चलिए, बहुत मुश्किल सवाल पूछ लिया मैंने।
पर मैं अंत में आपको दो नाम जरूर बताऊंगा, बहुत बड़े वैज्ञानिक हुए हैं।
हरियाणा के थे जो?
हाँ, पंजाब के थे।
पंजाब,
तब हरियाणा पंजाब इकट्ठा था जबकि बातें कर रहा हूँ।
हाँ हाँ,
हमारा बंटवारा तो मेरा ख्याल है, हाँ,
छियासठ में ही तो हम अलग हुए हैं। एक बार दे, देश का बंटवारा हुआ तब पंजाब के दो टुकड़े हुए, आधा पाकिस्तान चला गया, आधा भारत में रह गया।
हम्म, या, हाँ
फिर छियासठ में हुआ, तो उससे पहले पेप्सू वगैरह जो बने वो अलग चीज कहानी है।
हाँ या,
अच्छा डॉक्टर साहब, एक ज्योति जर्नल सा सवाल पूछूं आपसे।
हम्म,
भारत का ना साइंस में जो बच्चे हैं, चाहे आप स्कूल लेवल से ले लो, यूनिवर्सिटी ले, आज भी मतलब साइंस से डरते हैं भारत के बच्चे, क्या कारण है इसका?
ये हमारी फेलियर है, हमारी असफलता है। हम बच्चों में वैज्ञानिक दृष्टिकोण नहीं पैदा कर पाए और हम उन्हें साइंस को इंटरेस्टिंग तरीके से नहीं पढ़ा पाए, बोरिंग तरीके से पढ़ाया उसे।
अच्छा हम्म,
वरना साइंस तो इतनी इंटरेस्टिंग है, इसके एक्सपेरिमेंट्स बताइए और तब बच्चे को साइंस सिखाइए। teaching एक teaching एक टीचर में क्या गुण होते हैं? एक टीचर अपने सब्जेक्ट का पूरा माहिर होना चाहिए।
अच्छा जी।
नंबर दो, उसके कम्युनि उसके कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत अच्छे होने चाहिए, उसकी भाषा भाषा पे उसकी कितनी पकड़ है।
जी,
और तीसरा कि वो कितनी आसानी से बच्चों के दिमाग में उस बात को डाल सकता है। ये तीन ये तीन गुण जिसमें होंगे वो एक अच्छा टीचर बनेगा। और जो बहुत अच्छे ज़्यादा हमारे ऐसे लोग नहीं पैदा हुए, जो हुए उन्होंने विज्ञान को आगे बढ़ाया, और जो इंटरेस्ट नहीं पैदा कर पाए वहाँ मैं टीचर्स की फेलियर मानता हूँ, हमारे स्टूडेंट्स की, बच्चों की नहीं, बच्चों की नहीं ना।
बच्चों के लिए।
मैथमेटिक्स से डरते हैं हमारे बच्चे, वो उसका भी यही कारण है।
हाँ, मैं अभी जो आप आपके सामने बैठा है ना धर्मेंद्र, ये मैथ से डरने वाला दुनिया का सबसे बड़ा डरपोक आदमी बच्चा है वो।
हम्म। चलो मुझे खुशी है भी आप किसी फील्ड में तो नंबर वन बने दुनिया में। <laughs>
मैथ से तो इतना डर लगता था डॉक्टर साहब, बस पूछो ना, कब कभी छूटा करती मैं। हाँ, कहानियाँ, हिंदी, इसमें बड़ा आनंद आता था मुझे, वही पैसा बन गया।
ये एक अप, एक अपने कवि हुए हैं, आपको हुए तो साइंटिस्ट है, कवियों की बातें कहाँ सीखता है। एक कवि हुए हैं गोपाल प्रसाद व्यास,
अच्छा
बेसिकली वो हास्य कवि थे, मैंने उनको सुना भी है।
हम्म,
तो उन्होंने गणित के बारे में कहा कि पढ़ते वक्त मुझे बचपन में अक्सर प्यास लगा करती थी,
क्या कहा?
जब कई बार गला सूखने लगता है ना, मास्टर का मुंह देखते ही।
हाँ जी जी, पढ़ते वक्त अक्सर मुझे प्यास लगा करती थी।
अब पढ़ते वक्त मुझे बचपन में अक्सर प्यास लगा करती थी और गणित का घंटा आते शंका खास लगा करती थी। मास्टर जी ने सवाल देने पूछे, उससे पहले मास्टर जी मास्टर जी मास्टर जी, और वहाँ जाके पीरियड काट के आ जाना। शंका खास, लघु शंका नहीं, खास पूरी।
हाँ
तो पढ़ते वक्त मुझे बचपन में अक्सर प्यास लगा करती थी और गणित का घंटा आते शंका खास लगा करती थी। बड़ा हुआ तो मुझे इश्क के दौरे पड़ने लगे भयंकर, बड़ा हुआ तो मुझे इश्क के दौरे पड़ने लगे भयंकर, हर लड़की की अम्मा मुझको अपनी सास लगा करती थी।
करती थी।
<laughs> तो गणित तो ऐसी चीज़ है भाई।
अच्छा डॉक्टर साहब एक बात बताओ, आप जैसे अभी इतने साल क्या हो गया, सेवेंटी सेवन हो गया आप, लेकिन आ, आप सुबह से यहाँ यूनिवर्सिटी आए हुए हो, अब चार बजे हम इंटरव्यू कर रहे हैं, आप बैठे भी नहीं लेटे भी नहीं, तो ये इतनी एनर्जी कैसे मेंटेन कर पा रहे हो आप?
सेवेंटी सेवन।
हालांकि थोड़ी बहुत स्वास्थ्य की समस्या मुझे लगता है थोड़ी बहुत बन गई है आपके साथ।
देखिए, नंबर एक तो मुझे अगर किसी शब्द से चिढ़ है वो बुजुर्ग से है।
नहीं, बुजुर्ग तो मैंने कहा ही नहीं आपको।
नहीं, आपने नहीं कहा ना सब, हाँ खदर खदर लोग अक्सर, अच्छा यहाँ नहीं तो बाहर कह रहे हैं कि बुजुर्ग इस उम्र में भी कुंडी ठाई भाग गया, फिर घर नहीं बैठ सकता यार आराम से।
हाँ, मैं समझ रहा था कि आपको बुजुर्ग कहना खतरे से खाली नहीं है।
<laughs> तो तो मैं कहता हूँ कि आदमी बुजुर्ग कभी नहीं होता। वन गेट्स मैच्योर, आदमी का तजर्बा बढ़ता है। मैं ये नहीं, मैं सत्तर साल का नहीं, अरे भाई इस मैं तो सताईस साल का हूँ, पचास साल का हूँ, मेरा तजर्बा है, तजर्बा, और तजर्बा मुझे जो जवान रखता है।
पचास का तजुर्बा है।
तो मैं महसूस तो जो है अपने आप को पच्चीस तीस साल का करता हूँ, इसलिए मुझे ऊर्जा की कोई कमी महसूस नहीं होती।
हाँ हाँ। अच्छा डॉक्टर साहब, आपने तो एक बहुत लंबा देखा है दौर हरियाणा का भी, हरियाणा को आपने ऐसे बढ़ते और यहाँ तक पहुँचते हुए देखा है, तो वैसे ही नॉन मतलब साइंस क्वेश्चन है ये कि अब तक के जो हरियाणा को जैसा आपने देखा है स्पेशली एजुकेशन के फील्ड में, तो किस मुख्यमंत्री ने सर्वाधिक काम हरियाणा में की है एजुकेशन में?
हम्म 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 भाई बिना किसी हिचक के मैं एक सीधा साधा नाम ले सकता हूँ, चौधरी बंसीलाल।
हम्म अच्छा,
बिना किसी हिचक के, शिक्षा ही नहीं हर एक क्षेत्र में उसने एक पिछड़े प्रदेश को एक डेवलप डेवलप को क्या कहेंगे, हाँ, विकसित विकसित प्रदेश में परिवर्तन किया।
विकास, विकसित,
जिस भिवानी में पानी को तरसते थे लोग, पीने का पानी नहीं मिलता था। धर्मेंद्र जी, आप जाओ कहीं, पैदल जाते थे तब पानी मांग लो, दूध दे देंगे, दो गिलास पी लो, पानी नहीं देंगे ना।
हम्म हम्म पानी नहीं देना। हम्म
तो ये हालात थे। उसने अच्छा, टिब्बे थे, नहर जा नहीं सकती थी, लिफ्ट इरिगेशन स्कीम हिंदुस्तान में पहली बार वो लेके आए, पूरे इंडिया, हाँ पहली बार वो लेके आए।
वो लेके आए। पाठक जी थे, इंजीनियर लेके आए थे उससे।
हाँ, उसने एच ए उन्होंने बनाई, बहुत कुछ किया।
H A U खोली उन्होंने,
वो एक गाँव में बिजली दी,
बिजली पहुंचाई, सड़कें बनवाई, पर्यटन केंद्र बनवाए।
सड़कें बनवाई। ये एक बार की वारदात बताता हूँ कि उन्हें पंजाब वालों ने कह दिया, चंडीगढ़ को पंजाब अपने पास रखना चाहता था, रास्ता तो है नहीं आपके पास।
हाँ, कि जाओगे कहाँ से हैं? हाँ,
उसने रातों रात बनवा के पंचकूला की तरफ से जो है शाहबाद, हाँ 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 शाहबाद से निकला वो सड़क, और हरियाणा में से होता हुआ पंचकूला और चंडीगढ़ पूरे और पूरा।
रायपुर रानी वाला वो जो रोड निकाल दिया उन्होंने।
और और फिर कहा कि मेरे मेरे पास तो चंडीगढ़ का रास्ता है, तुम्हारे पास दिल्ली का कहाँ है ये बताओ, तुम कहाँ कहाँ से जाओगे?
मतलब हाँ भाई, तुम दिल्ली कहाँ से जाओगे?
तो अच्छा, विट्टी भी था एट टाइम्स, जब उसे सारे गाँवों को बिजली दे दी ना, खंबे लगे असेंबली में, Rao Birendra Singh leader of opposition था, वो कहने लगे चौधरी बंसीलाल आप बेवजह जो है वो ले रहे हो कि मैंने ये कर दिया, मैंने ये कर दिया, खंबे तो लग गए हैं पर उनमें बिजली नहीं है। तो कहने लगे राव साहब इसमें तो कोई सोचने की बात ही ना, मेरे उत्तर देने की बात है। गाड़ी खड़ी है बाहर, जाओ किसी बिजली के खंबे पर चढ़कर एक तार के हाथ लगा दो, अगर तो आप वापस आ गए तो मैं गद्दी ना मैं गद्दी छोड़ के आपको सौंप जाऊंगा, और अदरवाइज आप बाहर रह ही जाओगे तो अपनी तेरी कुर्सी।
तो बिजली नहीं है, बिजली के खंभे पर रह ही जाओगे। <laughs> हाजिर जवाब तो हरियाणा के नेता रहते ही।
ये हाजिर जवाबी तो हरियाणा का अटूट अंग है। हाजिर जवाबी मजाक ये तो हमारे अंदर इनग्रेन्ड है। पर
अच्छा, आप इतनी पूरी दुनिया में घूमे तो कभी कभी आपको लगता था कि आप थोड़ा अपने हरियाणवीपन भी दिखा देते हो वहां पे?
ना एक्चुअली मेरे में हरियाणवी पर कभी आया ही नहीं।
अच्छा।
छोटी सी उम्र में चंडीगढ़ चला गया था।
हम्म।
चंडीगढ़ बड़ा सोफिस्टिकेटेड शहर था। इनफैक्ट जब मैंने हिसार ज्वाइन किया तो मुझे ना वो जाट मानते थे और ना हरियाणा का मानते थे।
अच्छा।
कहता ये ये, ये किसा जाट तो अंग्रेजी में बोला है,
<laughs> ये किसा जाट अंग्रेजी में बोला है?
अंग्रेजी बोला।
<laughs> अच्छा डॉक्टर साहब, एक बात बताऊं कि ये जो यूनिवर्सिटी है, जैसे एच ए यू लगा लो या जो भी है, आज भी मतलब किसानों में जो इनका सही फायदा जो पहुंचना चाहिए, जो लाभार्थी है उनका, वो कम पहुंचता है, कारण क्या रहते हैं इसके?
हमारी एक्सटेंशन सर्विसेज पुअर है।
अच्छा।
जो यूनिवर्सिटी में ज्ञान है या वैरायटीज़ हैं या बीमारियों के इलाज हैं, उन्हें जब तक हम किसानों को नहीं बताएंगे तब तक कैसे फ़ायदा उठाएंगे। उसके लिए हमने हर एक ज़िले में एक्सटेंशन सेंटर खोले, डिस्ट्रिक्ट एक्सटेंशन
एक्सीलेंस जी खुले हुए हैं वैसे तो नाम के तो।
कृषि विज्ञान केंद्र, कृषि विज्ञान केंद्र खुले हुए हैं, पर वो नहीं जाते गांव में, वहीं बैठे हैं अपना ताश खेल लिए, मौज कर ली, कभी गए जाके किसी गांव में गए, रोटी खाई, लौट आए। जबकि सपना ये था कि गांव में डेमोन्स्ट्रेशन प्लॉट लगाएं, उन्हें दिखाएं आधा एकड़ ज़मीन लेके कि नया बीज है, उसको बीजे वहाँ खाद पानी दें।
हम्म हम्म
जब लोग देखेंगे ना वे हमारे तो तीस मन हो रही है, इसने पचास मन कर ली, तब वो अडॉप्ट करेंगे। तो वो एक्सटेंशन सर्विस पूर होने के कारण किसान वो सारी बातें अडॉप्ट नहीं कर पाए।
हम्म हम्म
पंजाब की एक्सटेंशन सर्विस स्ट्रॉन्ग है। अब तो जब हम किसान मेला भी लगाते हैं, लोग वहाँ बीज खरीदने जाते हैं, वो कट्टे लादे हुए अपने कंधों पे, और सीखने नहीं जाते कुछ ना।
हम्म। अच्छा, लास्ट लास्ट सवाल पूछता हूँ आपसे मैं।
हम्म
हरियाणा का साइंस में क्या फ्यूचर देखते हैं आप?
वैसे तो बेसिकली हरियाणा और साइंस का मेल कम है।
हम्म
हरियाणा का तो खेती से मेल है और फौज से मेल है, दो कामों से मेल है।
हम्म जी।
पर अगर थोड़ी सी मेहनत की जाए तो जिस तरह हम कृषि में बहुत आगे उभरे हैं, या जिस तरह हमने फौज में बहुत नाम कमाया है, शायद हम भी आगे कमा सकते हैं साइंस में।
साइंस में।
बच्चों में इंटरेस्ट पैदा करें साइंस का, अच्छे बच्चों को scholarship दें, आगे बढ़ाएं, तो मेरा ख्याल है कि कुछ हम आगे बढ़ सकते हैं साइंस में।
तो आप इस उम्र में जब ये लेक्चर सेमिनार इनमें जाते हो तो अब भी पढ़ते हो आप?
हम्म हम्म बिल्कुल। देखो भाई, मैं सुबह भी आपसे इनफॉर्मल बातचीत में कह रहा था कि ए टीचर और a scientist has to move upstream.
अच्छा।
और जब आप धारा, पानी की धारा के विपरीत चल रहे हो, अगर आप चप्पू नहीं चलाओगे तो उल्ट जाएगी नाव, गिर जाओगे।
हम्म हम्म।
वो चप्पू ज्ञान के चप्पू है। अगर आप ज्ञान को लगातार अपडेट नहीं करते रहोगे तो आप साइंस में खड़े नहीं रह पाओगे।
खड़े नहीं रहे।
मैं आज के दिन भी रात के नौ से और साढ़े बारह बजे तक विज्ञान में नया नया क्या हुआ, इंग्लैंड में क्या हुआ, अमेरिका में क्या हुआ, वो पढ़ता हूँ।
सब अब तो आसान भी हो गया होगा आपके लिए स्क्रीन पे, पहले इतनी चीजें मिलती नहीं थी।
कम हाँ हाँ, हालांकि मैं कंप्यूटर से मेरा बहुत ज़्यादा प्यार नहीं है, कंप्यूटर सेवी जिसे कहते हैं वो नहीं हूँ, पर मैं उसमें से रीप्रिंट निकलवा के फिर पढ़ पढ़ फिर उनको पढ़ता हूँ।
अच्छा। हाँ, पढ़ लेते हो।
मैं स्क्रीन पे पढ़ने में मुझे दिक्कत आती है, आदत नहीं, कागज़ पढ़ने की आदत है।
अच्छा। हम्म हम्म।
तो इस तरह अभी भी और लिखता हूँ फिर साइंस के बारे में ये भी लिखता हूँ कि भी नई research क्या होनी चाहिए।
अब भी पेपर लिख लेते हो?
अभी पेपर लिखता हूँ। स्टूडेंट्स, पीएचडी स्टूडेंट्स आते हैं पूछने कि सर पीएचडी कहीं कर रहे हैं, कि सर मुझे इस बारे में ज्ञान दो, नहीं बताता हूँ, देता दरवाजे।
अब देते हो उनको? चौबीस घंटे खुले दरवाजे।
एक बार मैं, पाँच छः साल पुरानी बात है, ग्वालियर में इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस थी, तो उस पर उन्होंने मुझे गेस्ट ऑफ ऑनर बुलाया था।
अच्छा।
तो मैंने उन्हें अपने भाषण में कहा कि ठीक है, दूसरे देशों के भी थे, कि हम बहुत अच्छी साइंस कर रहे हैं, अच्छा काम है, पर इस साइंस को हम इंसान की भलाई के लिए क्यों नहीं यूज़ कर सकते।
हम्म
और मैंने कहा भारत एक कृषि प्रधान देश है, तो इंसान से ज़्यादा किसान की भलाई के लिए क्यों नहीं यूज़ कर सकते।
हम्म
मैंने कहा आपको एक एग्जांपल देता हूँ, यूरिया कितना डालते हैं लोग खेतों में, कट्टे कट्टे, आप नैनो यूरिया क्यों नहीं बनाते, ऐसा बनाएं।
अब तो आ गया नैनो।
वही बताना, ये इसी ही कहानी बता रहा हूँ मैं।
अच्छा,
हाँ, तो वहाँ मैंने कर काफ़ी डिटेल में कहा, उनको आइडिया दिया, और मैंने फिर तब अखबारों में भी लिखा था कि हमारे साइंटिस्ट की कैपेबिलिटीज़ देखिए, उनकी क्षमता देखिए, कि मैंने पाँच साल की सीमा रेखा दी थी, उन्होंने चौथे साल में नैनो यूरिया मार्केट, आइडिया मेरा था।
नैनो यूरिया ले। अच्छा, ये आपका आइडिया दिया हुआ है।
विदेशों देखो आइडिया मैंने भी चुराया था कहीं से, ज्ञान तो यूं ही है ना, मैंने आपको बताया, आपने उसको बताया,
हाँ हाँ, आपने पेश किया, उन्होंने मेहनत की, बन गया।
बन गया। तो इस तरह कुछ ना कुछ।
तो दोस्तों ये थे डॉक्टर कुलदीप सिंह ढींडसा जी। कुछ रह गया?
हाँ नहीं, मैं आपका आपका प्रश्न है कि मेरा उत्तर नहीं।
अच्छा,
एक कंक्लूडिंग प्रश्न ये होना चाहिए था कि आप नौजवानों को, अगली पीढ़ी को क्या संदेश देना चाहते।
हाँ हाँ, बहुत बहुत जरूरी। डॉक्टर साहब का ही प्रश्न है ये कि नौजवान पीढ़ी के लिए डॉक्टर कुलदीप सिंह ढींडसा जी का क्या संदेश है?
हाँ, मैं सिर्फ दो वाक्यों में इसका उत्तर दूंगा। मेरे जब जहाँ तक मेरे प्रैक्टिकल ज़िंदगी का संबंध है, मेरे दो आदर्श रहे हैं, एक स्वामी विवेकानंद और एक गुरु गोविंद सिंह।
अच्छा हम्म
स्वामी विवेकानंद ने लिखा था, arise, awake and stop not till the goal is achieved.
अच्छा,
जागो, उठो और तब तक रुकने का नाम ना लो, बस।
जब तक मंजिल तक ना पहुंचो।
और आपकी हिंदी में कहते कि जब तक मंजिल आपके पाँव ना चूम ले।
क्या बात है, ये संदेश है आपका, बहुत बड़ी बात है ये।
तो कि, कितना बड़ा बात कह गया उसने। हाँ,
थकना नहीं है, रुकना नहीं है, चलते जाना है,
हाँ, इसी बात को बाद में दूसरे शब्दों में अब्दुल कलाम जी ने कहा, कहा सपने वो नहीं होते जो हम सोते हुए देखते हैं, सपने वो होते हैं जो हमें सोने नहीं देते।
सोने नहीं देते,
ऐसा सपना देखो, उसके बाद पूरा करने की लगन लगा लो, और पूरा तभी होगा जब आप नींद ये सारी चीज़ें त्यागो।
त्याग दो।
दो, ये तो एक एक था स्वामी विवेकानंद का। दूसरे गुरु गोबिंद सिंह ने एक बड़ी प्यारी बात कही, दे शिवा वर मोहे एहो, ए भगवान शिव मुझे ये वर दे, दे शिवा वर मोहे एहो, शुभ कर्मन तो कभू न टरो, शुभ कामों से मैं कभी न टलूं, शुभ कर्मन तो कभू न टरो, ना लड़ो अरिसो जब जाए लड़ो।
हाँ,
जब मैं युद्ध के मैदान में उतरूं तो दुश्मन से बिल्कुल मैं डरूं ना, ना डरूं अरिसो जब जाए लड़ूं, निश्चय कर अपनी जीत करो। ये जो चा, चार शब्द हैं, निश्चय कर अपनी जीत करो, ये जब तक नौजवानों में पैदा नहीं होगा कल्याण है। जो भी फील्ड पकड़ा है, अगर मैं हल चला रहा हूँ ना, मैं सबसे अच्छा हल चलाऊंगा। अगर मैं चारा काट रहा हूँ, मेरा चारा सबसे अच्छा होगा। अगर मैं पढ़ाई कर रहा हूँ तो मेरी पढ़ाई सबसे अच्छी होगी। अगर मैं research कर रहा हूँ तो मेरा अनुसंधान सबसे अच्छा होगा। जब तक ये निश्चय नहीं करोगे तब तक आगे नहीं बढ़ोगे।
आगे ये संदेश है आपका। और डॉक्टर साहब, मैं तो अपनी बता सकता हूँ, मुझे आपसे मिलकर बहुत खुशी हुई आज। मतलब एक जीवन में एक जो काम था, एक जो जरूरी चीज़ थी, वो आज पूरी हो गई है, क्योंकि हमारी मुलाकात ही नहीं हुई, बहुत बातचीत होती रहती थी,
हाँ, मुलाकात बातचीत होती रहती है। उर्दू का शेर है कि कौन कहता है कि मुलाकात नहीं होती है, मिलते तो हैं मगर बात नहीं होती है।
बात नहीं होती। <laughs> ये थे डॉक्टर कुलदीप सिंह ढींडसा जी, सतहत्तर ईयर के हैं, सत्ताईस साल इनकी उम्र है और पचास साल का इनका तजुर्बा है। हम डॉक्टर साहब से भगवान से दुआ करते हैं कि ये पूरी सेंचुरी लगाएं उम्र की और उसमें फिर तजुर्बा इनका बढ़ता जाएगा। बात इसलिए ज़रूरी थी दोस्तों कि साइंटिस्ट हरियाणा के बहुत थोड़े से हैं जिन्होंने साइंस के क्षेत्र में नाम कमाया है, उनमें डॉक्टर साहब भी हमारे एक हैं। और डॉक्टर साहब से बात करके मज़ा आया। डॉक्टर साहब से कोई आपको सवाल पूछना हो तो कुछ मार्गदर्शन लेना हो तो आप comment बॉक्स में लिख सकते हैं, डॉक्टर साहब उसका ज़रूर कभी ना कभी जवाब देंगे,
हाँ, प्रसन्नता से और जल्दी से जल्दी।
प्रशंसा से और जल्दी से देंगे। शुक्रिया डॉक्टर साहब, नमस्कार।
धन्यवाद धर्मेंद्र जी।